बहुत पुराने समय की बात है। एक छोटे से गांव में नीलम नाम की लड़की रहती थी। वो अपने माँ बाप के साथ एक साधारण से घर में रहती थी। एक समय की बात है, नीलम अकेले कमरे में बैठकर रो रही थी, तभी उसकी माँ उसके पास आई। नीलम, ये क्या नौटंकी है? घोड़ी जैसी हो गई हो, फिर भी यहाँ अकेले में आकर रो रही हो। आखिर बात क्या हुई? क्यों रो रही हो तुम? मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है। अभी पांच मिनट पहले तो तू अपने मामा के साथ गपागप खा रही थी। सबसे ज्यादा पराठे तो तू नहीं खाए। अगर तेरा मामा इतने पराठे खा ले तो उसे बाथरूम जाना पड़ जाता। मामा जी के कहने पर आपने उनकी पसंदीदा कढ़ाई पनीर बना दिया, जबकि आपको अच्छी तरह पता है कि मैं जब तक chole bhature नहीं खा लेती हूँ तब तक मेरा पेट नहीं भरता। अगर मैंने chole bhature नहीं खाए तो रात भर मुझे नींद नहीं आएगी। अरे तो बिटिया रानी, तुम खुद ही जाकर बना लो, मुझे तो बहुत जोरों की नींद आ रही है। अगर मुझे chole bhature बनाने आते तो मैं यहाँ अकेले बैठकर रो नहीं रही होती। मुझे chole bhature नहीं बनाने आते, इसी बात का फायदा उठाती हो आप। नीलम के बार बार जिद करने पर रात के ग्यारह बजे उसकी माँ ने एक बार फिर से chole bhature बनाए। जब उसने ढेर सारे chole bhature खा लिए तब जाकर उसे नींद आई। ऐसे ही दिन बीतते गए। एक दिन पंडित जी नीलम के लिए रोहन का रिश्ता लेकर आए।
भाई साहब, आज आपकी बिटिया के लिए इतना अच्छा रिश्ता लेकर आया हूं, अगर आप ये रिश्ता चूक गए तो आप जिंदगी भर पछताते फिरेंगे। दिन रात भर बस यही सोचते रहेंगे कि काश मैंने अपनी बेटी का रिश्ता रोहन के साथ कर दिया होता, जो देखने में तो हीरो जैसा है ही, पैसे कमाने में अंबानी जैसा है, हर किसी का सम्मान करता है। ऐसे लड़के आजकल मिलते कहाँ हैं भाई साहब। क्या क्या बात है पंडित जी, आपकी बातें तो कमाल है। बड़े बड़े मार्केटिंग एजेंसी वालों को खा गए आप। क्या बोलते हैं आप? आ, क्या मतलब? मतलब मतलब छोड़िए पंडित जी, मैं वैसे भी अपनी बेटी के लिए कोई ना कोई अच्छा रिश्ता देख ही रहा हूं। अब उसकी शादी की उम्र हो गई है तो उसे अपने ससुराल भी तो जाना चाहिए। आप एक बार लड़की की फोटो दिखा दीजिए, फिर मैं अपनी बेटी से पूछकर आपको बता दूंगा। क्योंकि अगर मेरी बेटी को ही लड़का पसंद नहीं तो फिर वो तो फिर वो लड़का भले ही हीरा और सोना खाता हो, हम अपनी बेटी की शादी किसी से भी जबरदस्ती नहीं करेंगे। अब हाँ हाँ, ये रही लड़के की फोटो, आप लोग अच्छी तरह से देख लेना, फिर मैं लड़के वालों को बुला लेता हूं।
नीलम के पिता ने वो फोटो अपनी पत्नी को दी, फिर उसकी पत्नी ने वो फोटो अपनी बेटी को दे दी। नीलम ने कहा, माँ मुझे फोटो देखने की जरूरत नहीं है। आप लोगों ने मेरे लिए कोई अच्छा ही रिश्ता देख रखा होगा और अगर वो रिश्ता पसंद नहीं आया तो आप मना भी कर सकते हैं। मुझे बस इतना चाहिए कि उस ससुराल में मुझे chole bhature की कमी ना पड़े। ये क्या पागलों वाली बातें हैं। चल ठीक है, मैं और तेरे पिताजी लड़के वालों को बुला लेते हैं ताकि थोड़ा और गहराई से हम उन्हें जान सके और उन्हें परख सके।
ठीक है माँ, जैसा आपको ठीक लगे। अगले ही दिन नीलम के पिता ने पंडित जी को बुलाकर लड़के वालों को बुला लिया। कुछ दिनों बाद रोहन का परिवार नीलम के घर आया। रोहन देखने में बहुत स्मार्ट था और सीधा साधा भी था। आपकी बिटिया तो हमें बहुत पसंद है। रोहन को भी आपकी बेटी पसंद आई। रोहन का कहना है कि हम लड़के कौन होते हैं किसी लड़की को परखने वाले।
माँ ने सही कहा, अगर लड़की को मैं पसंद हूँ तो ही मैं उससे शादी करूँगा, क्योंकि वैसे भी जब ज़िंदगी भर पति के फैसले बीवी ही करती है तो शादी का फैसला भी उसकी बीवी ही करेगी। <laughs>
रोहन के मुँह से इतना सुनते ही नीलम के माँ बाप बहुत खुश हुए। नीलम को भी रोहन पसंद आ गया। दोनों परिवार एक दूसरे से बातें कर ही रहे थे कि तभी अचानक नीलम का पेट दर्द होने लगा। माँ, मेरा पेट बहुत दर्द हो रहा है, मुझे शौच के लिए जाना पड़ेगा अभी तुरंत। क्या हुआ नीलम बेटा? तुमने अपने पेट पर हाथ क्यों रखा है और चेहरा भी अजीब सा बना रही हो? लगता है तुम्हारे पेट में दर्द है। जी आंटी जी, आपने तो बिल्कुल सही पहचाना, मैं बस थोड़ी देर में आई।
माँ, मुझे लगता है नीलम शर्मा गई, उसका कोई पेट वेट दर्द नहीं कर रहा है।
क्या बात है बेटा, तू तो शादी से पहले ही अपनी बीवी को मुझसे भी ज़्यादा समझने लगा। रोहन ये नहीं जानता था कि नीलम सच में बाथरूम गई हुई थी। खैर, थोड़ी देर तक जब नीलम नहीं आई तब रोहन ने कहा,
ठीक है माँ, फिर हम लोग चलते हैं। कुछ बातचीत करनी है तो आप लोग कर लो।
नहीं बेटा, हमें तो लड़की बहुत पसंद आई। बहुत शर्मीली है बेचारी, नहीं तो आजकल तो लड़कियाँ शादी का नाम सुनते ही उछलने लग जाती हैं। मेरी तरफ़ से ये रिश्ता पक्का है। अरे बहन जी, जब दिल खोलकर आपने अपनी बात कह दी तो मैं भी दिल खोलकर कहती हूँ, हमारी तरफ़ से भी ये रिश्ता पक्का है। मैं अपनी बेटी के चेहरे को अच्छी तरह पढ़ लेती हूँ, उसे आपका बेटा बहुत पसंद है। तो इस तरह दोनों का रिश्ता पक्का हो गया और कुछ ही दिनों बाद उनकी शादी का दिन आ गया। रोहन और नीलम की वरमाला का टाइम था। दोनों वरमाला हाथों में लिए एक दूसरे को देख रहे थे। तभी अचानक नीलम ने जल्दी से वरमाला रोहन के गले में डाल दी। नीलम को बड़ी जल्दी है ससुराल जाने की। <laughs> नहीं माँ, मैं सोच रही हूँ जल्दी से ये सब शादी का कार्यक्रम खत्म हो और मैं छोले भटूरे खाऊं। मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है। एक तो जब से बारात आई है तब से कुछ खाने को नहीं मिला।
ठीक है नीलम, अगर तुम्हें छोले भटूरे खाने हैं तो फिर मैं जल्दी से वरमाला डाल ही देता हूँ।
रोहन ने भी जल्दी से वरमाला नीलम के गले में डाल दी और दोनों की शादी हो गई। रोहन ने बाकी के कार्यक्रम भी बहुत जल्दी जल्दी निपटा लिए। उसके बाद रोहन ने पूरे परिवार के लिए छोले भटूरे मंगवाए। नीलम दो तीन प्लेट छोले भटूरे खा गई। ये देखकर उसका परिवार थोड़ा हैरान तो हुआ, लेकिन उन्होंने सोचा शायद ज़्यादा भूख लगी होगी इसलिए खा लिया होगा। विदाई के बाद सुहागरात का समय था। थोड़ी देर बाद जैसे ही रोहन ने घूंघट उठाया, वैसे ही नीलम ने कहा, रुक जाइए, मुझे छोले भटूरे खाने हैं।
नीलम, आज हमारी सुहागरात है। सुहागरात के टाइम पर छोले भटूरे कौन खाता है यार?
अगर मैंने छोले भटूरे नहीं खाए तो रात भर मेरे पेट में चूहे दौड़ते रहेंगे। ना ही हमारी सुहाग रात हो पाएगी और ना ही मैं सो पाऊँगी चैन से। कोई बहुत बड़ी चीज़ तो मैंने आपसे मांग नहीं ली, सिर्फ़ छोले भटूरे ही तो खाने हैं।
ठीक है जाओ, छोले भटूरे खाकर आओ तब तक मैं आराम कर लेता हूँ।
नीलम भागकर किचन के पास गई, लेकिन उसे chole bhature बनाने तो आते नहीं थे, इसलिए उसने सोचा, मुझे chole bhature बनाने तो आते नहीं, ऐसा करती हूँ सासू माँ से बोलती हूँ जाकर। नीलम उसी वक्त अपनी सास के कमरे में गई। उसकी सास सो रही थी, लेकिन तभी अपनी नीलम ने अपनी सास को जगाया और उससे बार बार chole bhature बनाने की जिद करने लगी। सासू माँ, मुझे chole bhature बनाने नहीं आते, बाकी सब मैं बना लेती हूँ। आप लोग जो भी कहोगे वो सब मैं बना दूँगी, लेकिन chole bhature आप बना दीजिए प्लीज, मैं बिना chole bhature खाए ज़िंदा नहीं रह सकती। अच्छा ठीक है, मैं बना देती हूँ तेरे लिए chole bhature, इतना गिड़गिड़ाने की ज़रूरत नहीं है। उसकी सास ने जल्दी जल्दी नीलम के लिए chole bhature बनाए, तब जाकर नीलम को सुकून मिला। ऐसे ही अगली सुबह नीलम ने सभी के लिए नाश्ता बनाया, लेकिन उसने अपनी सास से chole bhature बनवा लिए। ऐसे ही नीलम हर वक्त chole bhature ही खाया करती थी, जिससे एक दिन उसके पेट में बहुत तेज जलन होने लगी। रोहन ने डॉक्टर को बुलाया।
ज़्यादा मसाला वाला खाना खाने की वजह से इनको पाइल्स की प्रॉब्लम हो गई है। डॉक्टर साहब, आपने सही कहा। मेरी बात तो ये मानती नहीं। जब देखो तब chole bhature ही खाया करती है। इसी वजह से इतनी प्रॉब्लम हो गई।
मुझे माफ कर दीजिए, अब मैं पूरी कोशिश करूँगी कि धीरे धीरे chole bhature खाना बंद कर दूं। अगर कभी खाऊँगी भी तो कम तेल और मसाले वाले chole bhature ही खाऊँगी। नहीं बहू, आज के बाद तू chole bhature बिल्कुल नहीं खाएगी। पाइल्स की समस्या बहुत बड़ी होती है, उठने बैठने में भी दिक्कत होने लगती है इस बीमारी में। हाँ सासू माँ, आज के बाद मैं बिल्कुल chole bhature नहीं खाऊँगी, लेकिन आपको सबसे ज्यादा मेरे पाइल्स से प्रॉब्लम नहीं है। आपको हर वक्त मैं परेशान करती रहती हूँ chole bhature बनाने के लिए, इस वजह से आप ज्यादा परेशान हैं। वो तो होंगी ही ना, कभी रात में बारह बजे chole bhature बनाने पड़ते हैं मुझे, तो कभी सुबह पांच बजे, कभी कभी दोपहर में। तेरा तो कोई वक्त ही नहीं है chole bhature खाने का। उस दिन के बाद नीलम ने chole bhature खाना बंद कर दिए। chole bhature के अलावा वो और भी चीजें खाने लगी। इससे उसकी सास को भी थोड़ा आराम मिला, क्योंकि नीलम के लिए chole bhature उसे ही बनाने पड़ते थे।
जानती हो सुरभि डार्लिंग, अपनी सुहागरात वाले दिन का मैं कितनी बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था। अब आज तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारा कुणाल कितना रोमांटिक है।
ऐसा कहकर कुणाल सुरभि का घूंघट उठाता है और किस करने वाला होता है कि तभी उसका बड़ा भाई मोहित जोर से चिल्लाता है।
ए छी छी छी, अबे क्या कर रहा है, हैं? उठ साले, अब क्या अपने बड़े भाई का चीर हरण करके छोड़ेगा? ओ, सॉरी भैया, वो वो मैं वो सपना। हाँ हाँ समझ गया, लेकिन अभी हम दोनों की सुहागरात को दो दिन बाकी है। दो दिन बाद शादी है हमारी, फिर अच्छे से सुहागरात मना लेना अपनी बीवी के साथ, समझे मेरे इमरान हाशमी? और हाँ, अभी के लिए खुद पर जरा लगाम रखो, समझे?
अपने भाई के मुँह से ये बात सुनकर कुणाल शर्मा जाता है और अपने मुँह पर चादर ओढ़कर सो जाता है। फिर दो दिन बाद दोनों भाई बड़े ही धूमधाम से अपनी दुल्हनिया को लेने घोड़े पर सवार होकर निकल पड़ते हैं। कुछ देर बाद बारात बैंकेट हॉल पहुंचती है, जहां दोनों सगी बहनें रंजना और सुरभि की शादी दोनों भाइयों से हो जाती है। फिर दोनों विदा होकर अपने ससुराल आ जाती हैं, जहां पहुंचकर उनकी सास उनसे कहती है, आओ बहुओं, मैं तुम दोनों को तुम्हारा कमरा दिखा देती हूँ।
कमला उन दोनों को एक कमरे में लाकर कहती है, बहुओं, ये रहा तुम दोनों का कमरा। आज से तुम दोनों बहनों को यहीं रहना है। लेकिन माँ जी, एक कमरे में हम दोनों एक साथ कैसे रह सकती हैं? अब मेरा मतलब है कि हमारा कमरा तो अलग अलग होना चाहिए ना। हाँ माँ जी, ऊपर से इसमें बेड भी एक ही है। तो इसमें दिक्कत क्या है? शादी से पहले भी तुम दोनों बहनें एक ही बेड पर सोती थी। लेकिन तुम दोनों चिंता मत करो, मैं अभी तुम दोनों की परेशानी दूर कर देती हूँ। फिर कमला एक बड़ा सा पर्दा लेकर आती है और डबल बेड के बीचों बीच लगा देती है। फिर एक ही बिस्तर पर एक तरफ़ मोहित और रंजना और दूसरी तरफ़ सुरभि और कुणाल लेट जाते हैं।
क्या हुआ सुरभि डार्लिंग, तुम्हारा मुँह क्यों बना हुआ है? अरे आज तो हमारा खुश होने का दिन है।
एक कमरे में ऊपर से एक ही बेड पर दो दो कपल सुहागरात मनाएँगे। बताओ ये भी कोई बात हुई? अपनी फ़र्स्ट नाइट को लेकर क्या क्या सपने देखे थे मैंने। जहाँ एक बेड पर सुरभि और कुणाल में नोकझोंक चल रही थी, वहीं दूसरी तरफ़ रंजना और मोहित का भी यही हाल था।
अब रंजना डार्लिंग, तुम तो इस शादी के जोड़े में क्या कहर ढा रही हो, अब बिल्कुल <laughs> अप्सरा लग रही हो।
लेकिन तुम मुझे जहर लग रहे हो। बताओ भला एक बेड पर दो बहनों की सुहागरात, मुझे नहीं लगता आज से पहले इतिहास में कभी ऐसा हुआ होगा। तुम्हारी माँ को भी ना सचमुच समझ नहीं है।
छोड़ो ना ये सब, अब चलो टाइम वेस्ट मत करो।
फिर दोनों भाई अपनी अपनी सुहागरात मनाने की तैयारी करते हैं। तभी सुरभि को उसके लहंगे में लगी सेफ्टी पिन चुभ जाती है और वो ज़ोर से चिल्लाती है, आ आ!
अरे मेरी माँ, क्यों चिल्ला रही हो? अभी तो मैंने मैच शुरू भी नहीं किया।
तभी दोनों की आवाज़ सुनकर रंजना अपने पति से कहती है, देखो जी, सुरभि और कुणाल ने बैट बॉलिंग शुरू भी कर दी।
रंजना डार्लिंग, तुम परेशान मत हो, छक्का तो पहले मैं ही मारूँगा।
वो दोनों बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी पर्दा नीचे गिर जाता है और वो दोनों शर्म के मारे पानी पानी हो जाते हैं। फिर दोनों ही कपल बिना सुहागरात मनाए नाराज़ होकर सो जाते हैं। अगले दिन सुबह ठीक छह बजे कमला आकर अपनी बहुओं को उठाकर कहती है, चलो उठ जाओ बहुओं, अब जल्दी से अपनी पहली रसोई में लग जाओ, फिर तुम्हारी मुँह दिखाई भी होनी बाकी है। दोनों बहनें अपनी पहली रसोई बनाती हैं, फिर मोहल्ले की औरतें उन्हें देखने आती हैं। अरे वाह कमला, तेरी दोनों ही बहुएँ चाँद का टुकड़ा हैं। बहू रानियों, अब तुम दोनों जल्दी से हमें खुशखबरी सुना दो। सुहागरात तो मनी नहीं हमारी, खुशखबरी क्या खाक सुनाए। अरे पहले हम खुश होंगे तभी तो तुम लोग को खुशखबरी सुना पाएँगे। फिर सभी औरतें मुँह दिखाई करके चली जाती हैं। रात को वो सभी खाना खाकर फिर अपने कमरे में आ जाते हैं, जहाँ सुरभि कुणाल से कहती है, चलो ना कुणाल, आज कुछ तूफानी करते हैं। कुणाल उसके पास आता ही है कि तभी रंजना पर्दा हटाकर सुरभि से कहती है, सॉरी सुरभि, वो मुझे पानी की बोतल देना प्लीज़, मुझे बहुत प्यास लगी है।
लो, आप ही पानी पीकर अपनी प्यास बुझा लो। मेरी प्यास तो न जाने कब बुझेगी। उस रोज भी वो लोग सुहागरात मनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो पाती। फिर रंजना को एक आइडिया आता है। देखो, मेरे पास एक आइडिया है। मैं और मोहित बाहर आँगन में जाकर बैठ जाते हैं। तब तक आप दोनों अपनी सुहागरात मना लीजिए। फिर आप दोनों आँगन में बैठ जाना, तब हम अपनी सुहागरात मना लेंगे। इस तरह हम दोनों की सुहागरात मन जाएगी। वाह बहन, क्या आइडिया है। मुझे तो लगा था हमारी सुहागरात कभी मन ही नहीं पाएगी, लेकिन अब उम्मीद फिर से जाग गई है। लेकिन हमसे पहले आप सुहागरात मनाओ, आप बड़े हो और आपका इस बेड पर हक पहले बनता है। <laughs> ठीक है मेरी प्यारी बहन। इसके बाद पहले रंजना और मोहित अपनी सुहागरात मनाते हैं, तब तक सुरभि और कुणाल बाहर आँगन में इंतज़ार करते हैं। फिर बाद में उसी बेड पर सुरभि और कुणाल अपनी सुहागरात मनाते हैं। इस तरह दोनों बहनों का एक बेड पर सुहागरात मनाने का सपना पूरा हो जाता है। फिर चारों खुशी खुशी उसी बेड पर सो जाते हैं।